अस्सलाम दोस्तों, अभी जो आप वीडियो देख रहे हो ये वीडियो सऊदी अरब के जिद्दा का बताया जा रहा है कि यहाँ पर बहुत भयानक अभी आग लगी हुई है। मतलब एक स्पेयर पार्ट मतलब जो वेयर हाउस है वहाँ पर आग लगी थी, लेकिन कोई भी इंजरी नहीं होने को लेकर अपडेट किया गया है। मतलब यही है कि कोई भी हादसा नहीं हुआ है।
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯩꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯒ ꯀꯥꯞꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡ ꯃꯔꯤ।
दोस्तों अगली खबर एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। इंडिया के मणिपुर से ये अपडेट बताई गई है। सैकड़ों कुर्की ईसाइयों को जिंदा जलाने, बलात्कार करने और 300 से ज़्यादा चर्च को जलाने को लेकर लगातार अपडेट किया जा रहा है। मतलब अब मेतेई हिंदुत्व आतंकियों ने मुस्लिम और उनकी मस्जिद पर हमले करना शुरू कर दिया और वहां पर पुलिस भी लगातार आगे सुरक्षा के लिए तैनात की गई है। दोस्तों हम आपको बता दें कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अभी जो लड़ाई झगड़ा है वो चल रहा है और यह एक तरह से गलत मान सकते हो क्योंकि इन जगहों में कई तरह के केस देखने को मिले हैं। दोस्तों अगली खबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो किसी भी जानवर को अभी किसी भी तरह का कोई भी खाना ना दें। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके खिलाफ एक हज़ार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। ये सऊदी के म्युनिसिपैलिटी की तरफ से अभी अभी अपडेट किए गए, मतलब आपको अभी सावधान रहना है। दोस्तों अगली खबर में ईरान का कहना है कि भूमध्य सागर को अमेरिका और उसके सहयोगी के लिए बंद कर देगा। मतलब जो भूमध्य सागर है उसको पूरी तरह से अभी लगभग सभी देशों के लिए बंद कर दिया जाएगा, ऐसा कहना है ईरान का। दोस्तों अगली खबर एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। इजराइल 80 दिनों में 8000 से ज्यादा फिलिस्तीन बच्चों की हत्या कर चुका है और इसकी पूरी रिपोर्ट भी देखने को मिली। मतलब 8000 जूते ग्राउंड में रखे गए हैं और उसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर लगातार दिखाया जा रहा है। दोस्तों अगली खबर सऊदी में जितने भी अजनबी हैं उनके लिए अच्छी खबर है क्योंकि एक फरवरी से यह नियम लागू कर दिया जाएगा और इस नियम के तहत कहा गया है कि मुसांड प्लेटफॉर्म के माध्यम से पहली नौकरी जितने भी लोग सऊदी अरब में लेते हैं, मतलब ये है कि अगर आप एक फरवरी के बाद में सऊदी अरब में जाते हो तो वहां पर अब आपका जो घरेलू अनुबंध है उस पर बीमा शुरू किया जाएगा और ये आपके लिए बहुत ही जरूरी अपडेट के साथ अभी अभी अपडेट किया गया है। दोस्तों अगली अपडेट एक बहुत बुरी अपडेट है। सऊदी अरब में झारखंड के 45 लोग अभी फंसे हुए हैं और उनका मामला भी जो अदालत है वहां पर चल रहा है, ऐसा बताया जा रहा है। ऐसे में जितने भी मजदूर सऊदी अरब में फंसे हैं वो लगातार सोशल मीडिया पर वीडियो भी अपलोड कर रहे हैं कि हमें घर लाया जाए। लेकिन हम आपको बता दें कि अभी अभी अपडेट में बताया गया कि संकट में शौचालय का पानी पीकर सभी लोग बीमार हो चुके हैं। मतलब यह एक बहुत बड़ी समस्या है। ऐसे में अगर आप सऊदी अरब में जाते हो किसी भी कंपनी के अंदर तो आपको भी सावधान रहना है, पहले जांच पड़ताल करके ही सऊदी अरब में किसी कंपनी के अंदर जाना है, वरना किसी भी वजह से आपको बिना जानकारी के सऊदी अरब नहीं जाना है।